नमस्कार, सपनों के अर्थ में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको स्वप्न शास्त्र के अनुसार बता रहे हैं कि यदि कोई रोगी व्यक्ति है और उनको ये सपने आते हैं तो समझ लें आपको कुछ संकेत मिल रहे हैं, शायद आपका रोग जल्दी ठीक होने वाला है या आपका रोग और ज़्यादा बढ़ सकता है। यदि एक रोगी व्यक्ति के सपने आते हैं तो इसका क्या अर्थ होता है, आइए हम आपको बताते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार हर व्यक्ति को अच्छे और बुरे सपने आते हैं। कुछ सपने हमें अच्छा होने के संकेत देते हैं, वहीं कुछ सपने हमें बुरा होने का संकेत भी देते हैं। आज हम ऐसे ही कुछ सपनों को लेकर आए हैं जो कि यदि किसी रोगी को ये सपने आते हैं तो इनका क्या अर्थ होता है। तो आइए जान लेते हैं इन सपनों के बारे में। उससे पहले आपसे निवेदन है कि यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आपके पास सपनों के अर्थ की वीडियो सबसे पहले आ सके। और यदि आपके पास कोई भी सवाल या सुझाव है या आपको कोई कभी सपना आया हो और आप उसका अर्थ जानना चाहते हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें, हम उसका अर्थ जल्द से जल्द बताने की कोशिश करेंगे। तो आइए जान लेते हैं। पहला सपना है, यदि रोगी सिर मुंडाए लाल या काले वस्त्र धारण की किसी स्त्री या पुरुष को सपने में देखता है या अंग भंग व्यक्ति को देखता है तो रोगी की दशा अच्छी नहीं मानी जाती। वहीं दूसरा सपना कहता है, यदि रोगी सपने में किसी ऊंचे स्थान से गिर रहा है या पानी में डूब रहा है तो समझे कि रोगी का रोग अभी और ज्यादा बढ़ सकता है। अगला सपना है, यदि सपने में ऊंट, शेर या किसी जंगली जानवर की सवारी करे या उससे भयभीत हो तो समझे कि रोगी अभी किसी और रोग से ग्रस्त हो सकता है। यदि किसी रोगी को सपने में ब्राह्मण, देवता, राजा या गाय, याचक या मित्र देखे तो समझे कि रोगी जल्द ही ठीक होने वाला है। अगला सपना है, यदि कोई सपने में उड़ता है तो इसका यह भी पराय लगाया जाता है कि रोगी या सपना देखने वाला चिंताओं से मुक्त होने वाला है। अगला सपना है, यदि सपने में मांस देखना या अपनी प्रकृति के विरुद्ध भोजन करता है तो ऐसा निरोगी व्यक्ति भी रोगी हो सकता है। यानी कि यदि कोई वेजिटेरियन है और वह सपने में मांस खा रहा है तो समझें कि वह जल्दी रोगी हो सकता है। तो ये कुछ ऐसे सपने थे। यदि ये सपने किसी रोगी व्यक्ति को आए तो इनका क्या अर्थ होता है, यह आज हमने आपको बताया। यदि आपने कभी ऐसे सपने देखे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।